नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्तर नीलम शर्मा इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि कोईविटेंस डी टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है कोईविटेंस डी टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और कोईविटेंस डी टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि कोईविटेंस डी टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए कोईविटेंस डी टैबलेट का उप्योग शरीर में दर्ध होने पर और सूजन को कम करने के लिए कोईविटेंस डी टैबलेट का उप्योग किया जाता है यदि आपके शरीर पर कोई चोट लगने की वज़ा से सूजन आ गई है तो कोईविटेंस D टैबलेट दर्थ के साथ सूजन को भी कम करती है और कोई चोट लगने पर घाव को जल्दी ठीक करने में मदद करती है कोईविटेंस D टैबलेट का उपयोग शरीर की मासपेशियों में दर्थ होने पर, शरीर की हड्डियों वशरीर के जोरों में दर्थ होने पर, दातों में दर्थ होने पर, कमर में दर्थ होने पर, कान में दर्थ होने पर और गले में दर्थ होने पर आधी कंडिशन्स में को कम करने के लिए भी कोईविटेंस डी टैबलेट का उप्योग किया जाता है कोई सर्जरी होने के बाद या कोई एक्सिडेंट होने के बाद घाव को जल्दी ठीक करने के लिए और सूजन को कम करने के लिए भी डॉक्तर कोईविटेंस डी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो क्रिप्या वीडियो को लाइक करना वर चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो ज्यादा तर व्यक्तियों में कोईविटेंस डी टैबलेट की वज़़ से कोई साइड इफेक्स नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में कोईविटेंस D टैबलेट की वज़ा से कुछ साइड इफेक्स हो सकते हैं। जैसे बध़जमी होना, पेट में दर्ध होना, पेट में जलन होना, कब्ज होना, उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना, तवचा पर खुजली होना, तवचा पर रैशेस होना, भूग कम होना, दस्त होना और लिवर एंजाइम बढ़ सकते हैं। ज्यादा लंबे समय तक या ज्यादा डोज में coavitans D tablet को लेने से kidney वर liver damage हो सकते हैं। और शरीर में खून की कमी हो सकती है। allergic reaction किसी को भी और किसी भी दवा से हो सकता है। यदि आपको coavitans D tablet को लेने के बाद सांस लेने में दिक्कत, मुह गले होठो या त्वचा पर सूजन, त्वचा पर खुजली, त्वचा पर रैशिस या कोईविटिन्स डी टैबलेट को लेने के बाद एकदम से बुखार होता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि ये लक्षण एलर्जिक रियेक्शन के हो सकते हैं और एलर्जिक रियेक्शन होने पर तुरंत मेडिकल ट्रीटमेंट की आवशकता होती है अब हम डिसकस करेंगे की कोईविटेंस डी टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है कोईविटेंस डी टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेकमेंडेड होता है आम तोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्तर कोईविटेंस D टैबलेट को दिन में 2 से लेकर 3 बार लेने की सलाह देते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की कोईविटेंस D टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। अधिक कोईविटेंस D टैबलेट को लेना रेक्मेंडेड नहीं है। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए कोईविटेंस D टैबलेट का सेवन करना रेक्मेंडेड नहीं है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को कोईविटेंस D टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कोईविटेंस D टैबलेट से संबन्धित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते है प्रश्न है